बिवानी जिले के गाउं पालुवास में दो दर्जन के लगभग परिवार जो खुद की जमीन होते हुए मकान बनाने में सक्षम नहीं थे ऐसे लोगों को मकान बनाने के लिए प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट किष्टों में धनमोहिया करवाया गया इससे इन लोगों के सिर पर आच्छत है तथवे समान पूर्वक तरीके से समाज में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं गाउपालुबास, निवासी, रविदर कुमार, संतोश और बहदूर सिंग ने बताया कि उन्हें मकान बनाने के लिए 45,000, 60,000, 33,000 रुपे की तीन किष्टों में मकान बनाने के लिए रुपे दिये गए इसके अलावा 12,000 रुपे शौचाले बनाने सहित, 45 दिनों की मजदूरी के 18,000 रुपे भी अपना ही मकान बनाने के लिए लाबार्थियों को दिये गए इस प्रकार फुल 1,68,000 रुपे के लगभग की राशी प्रतेक लाबार्थियों को उपलब्द करवाई गई पहले हमारा मकान बिल्कुल 4-64 फोट निचे गराई में था और कडियों की छाथी बिल्कुल टपके करती और ये प्रदान में आवाश योजना कहता है था में बहुत अचाला मिला सरकार की तरफ से हम धन्यवाद करते हैं प्रदान मंतरी का मतरी योजना से पैसे मिले हैं तिसे हम आज मकान में बठे हुए हैं पहले से तो बहुत अच्छा जीवन चल रहा जी पहले तो बहुत दुखी थी बहुत अच्छा करने सरकार ने अमारका सरिदा दी जी